एजगू, एजगू क्या भाई, पता नहीं क्या बात है, क्या मालुम करने आया है एक बार बुलाने से सुनाई नहीं देता है क्या सुर्य भाई, सुनाई नहीं दिया ओ, समझ में आया, तुझे कान से सुनाई नहीं देता आओ ना भाई, टी, कॉफी, बूस्ट, बॉन वीटा, कुछ तो भी आएंगे भाई बॉन वीटा, ये विस्की, ब्राइंडी, ये सब नहीं मिलता है क्या मेरी ही चाल, मुझे ही एक बात बता, तुने इस लाइफ को समझ क्या रखा है सिर्फ मजा करना ही लाइफ होती है क्या अच्छा, उस दिन किदर था तू? वहाँ क्या-क्या हुआ था सब बता बाहर से बाहर आने के बाद, थोड़ा ओवर हो गया था शिवने मुझे बोला, लॉंग ड्राइव पर जाएंगे मैंने इस गाड़ी को भगाया आधे रास्ते में जाते ही, एक जगा पर स्टॉप किया हमने वहाँ रुक कर फिर से ड्रिंक्स लिया और फिर एक्सियन्ट हो गया, और ये सब होने बाद, क्या हुआ, कुछ भी पता नहीं चला कैसे घर पे गया, किधर गया, क्या किया, इसके बारे में कुछ पता नहीं चला आज की बाद तुम लोगों ने पी न, तो तुम लोगों के हाथ फैर तोड़के रख दूँगा, क्या, चलो ठीक है भाई, इन लोगों का नटक को जादा ही चल रहा है, नज़र रखनी पड़ेंगे अंकल आप मुझे कहा लेके जा रहे हैं हाई, गड़ गर्ल, मैं जैसे बोलूँगा वैसे सुनो, तुम्हें जो चाहिए वो दूँगा झाहिए जुँगा झाहि अंकल रहा झाहिए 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 ऱहिए झाहिए वो झाहिए धार नहले हैं झाहि हैं दो हिस भाद खाल के थृष्ट कर भाद घमाराल करोंपा टो भाद हो नह भाल मुगाउ करने हैं प्रॉल्ज के स अंकल आपने इन लोगों को क्यों मारा है ये लोग कुछ बुरे लोग है बेटा आपको समझ में नहीं आएगा चलो ये सब क्या मगज मारी है तो समझ में नहीं आए तो ये बच्चों को उठाके ले जाते हो कादा की निकरते हो सबको मारते हो आज बचाता तुम्हें जग्गू मेरे बेटा कहां चला गया जग्गू कहां चला गया उठना बेटा जग्गू जग्गू कुछ जग्गू कुछ जग्गू कौन है ये क्या डून रही है है भगवान जो मैं घर डून रही हूं वो मुझे जल्दी मिले आने तो देखते हैं कौन है ये ये तो मुझे ही देखता जा रहा है हलो हां इधर आओ इधर आओ हां क्या डून रही हो तुम टूलेट बोड है क्या यही देख रही थी तुम्हें देखके तो ऐसा लग रहा है जैसे तुम चोरी करने के लिए कोई घर डून रही है अब यहां से राइट जाओ लेफ्ट जाओ उधर है क्या सर रियल इस्टेट अफिस है वहां अंदाजा लगाने सच्छा है कि तुम जाके उनसे पूछो ठीक है ठीक है सर नॉंसेंस नॉंसेंस मैंने अड्रेस पूछा यह नहीं पूछा कि घर काली है बिना दिमाग की बात कर रहा है स्टूपिड वापस बुलाएगा तो टेंशन मिलेगी इससे पहले कि सक लेती हूं शीबू ए शीबू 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 प्लीज भावी भाई आने तक मुझे सोने दो ना ए शीबू तुम्हारे भाईया को आई हुए आल्रेडी पांस मिनट हो गए हैं अब तक तो उनके कॉफी भी खतम हो गई हो पहले बोला चीए था ना मैं आ जाओंगा ओकी कितने प्यारे हैं दोनों भाई ब्रेकफास करने के लिए भी टाइम नहीं है ऐसे कौन से काम पे जा रहा है अरे कलेक्शन के लिए जा रहा है वो फाइनेंस ओफिस का काम शुरू किया है ना उसने फाइनेंस बाल तुम्हे सब के साथ मार पीट करने बाला अब फाइनस का धंदा करेगा तो गया काम से अरे बिना बाद वो किसी को क्यों मारेगा बला जानती हो ना वो तुम्हारी वज़े से बिगड़ा है हां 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 फास्टल से शिप्ट करके मैंने ही तो बड़ा किया है जाए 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 रेडियो जाए जब देखो अरे बोला ना लो इसे डीजे भाई तुम्हें जिम्मेदार हो इसके हां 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 चलो मिलते हां ओके भाई हां तुम्हारा कैसा पुछ दिनोंगा टाइम दो भाई में लाके देता हूना और किते दिन चेही तुम्हें भाई में बात तो सुनो पैसा अभी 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 यह ए पाइनेंस लेकर पैसे वापस नहीं करेगा तो मारेंगे रहीं तो और क्या करेंगे तुम जाओ अनुआ भी मैं देखता हूं क्या करना जाने के लिए मत बॉली जब तक पैसे नहीं दोगे तब तक मै ने जाओicans सब लोग भगवान को मंदिर में देखते हैं फोटो में देखते हैं लेकिन मैं पुलिस इस्टोशन में देख रहा हूँ सर ठीक है जाओ थाइंक्यू सर तुम्हारे भाई के भरोसे ये सब कर रहा हूँ चल अब उन्हें बताता हूँ चल यहां से पहले बार निकल अरे शिवा अगर इन लोगों से ऐसी दपता रहेगा न तो जल्दी ओफिस की क्लोजिंग सहरे मनी हो जाएगी इतना बड़ा मैटर नहीं है तो क्या तुम्हारे साथ हूँ और हमेशा साथ रहूंगा हेलो नो चांस तुम्हारे साथ रहूंगा तो गड़बड हो सकती है उनका कहना है कि उन्हें सब चाहिए ये भी और वो भी इसा बोला ये चाहिए और वो भी चाहिए नमस्ता सार ये लोग कितने हैं दस हजार है ठीक है जाओ ये पैसा देने के टाइम किसी को देखो मत चलो जाए आसे जी भाई आज बहुत गुस्से में नजर आ रहे हैं अब क्या करूं पाइनस दे के सबको मारता रहेगा तो लोग अगर उसका पैसा दे देंगे तो क्यों मारेगा उन्हें भला उसके लिए मारपिट करेगा क्या मुझे तो उसे भाई बोलने में भी शर्माती है जबसे मैं इस घर मे आई हूं मैं यही देख रही हूं कि आपने उसे कभी भी अपना छोटा भाई माना ही नहीं लेकिन वो हर समय आपको बड़ा भाई बड़ा भाई बोलता रहता है इसलिए तो सब लोग हमेशा मेरे ही सामने आके रोते रहते हैं आपको उन्हें दो थपर लगा के भेज दिन उसके लिए कुछ भी कर सकते हो लेकिन उसे प्यार जताना तुम बिल्कुल भी नहीं जानते क्या वो मैं अच्छी तरह से जानता हूं तुम जाओ अरे अरे क्या करें हो उधर हाथ पैर जोड़ कर काम लेते हो या कर हमारा सर खाते हो इस टेशन में सुबह सुबह आते ही क्या काम करना चाहिए मालूम है के एरेंटीस का दिमाग गया खतम हो गया सर मुझे डूइटी जॉइन करके चार साल हो गए आज स्टेशन ट्रांसफर होकर नौवे स्टेशन में इधर आई हूं सब स्टेशन में छे मैने के बाद ही मुझे ट्रांसफर कर दिया करते थे बट इधर तीन मैने में ही ट्रांसफर हो जाएगा लगता है क्य इसका मतलब तुम करोगे क्या इसे लिए जाल बिछा रहा हुँ यह जगह देखते देखते पाँ साल हो गए बिल्डिंग बांते हुए चार साल हो गए पांच इंजिनियर आये और वीजन मिस्त्री यहां रखे गए लेकिन अभी तक कुछ भी काम नहीं हुआ ए उसको नीचे रखो इधर क्यों रखा हां ए सुन बे जल्दी करो कौन है यह रोज यहां आके कुछ ना कुछ करता रहता है चलो यहां कब यह फोटो ले ही लेता हो ओ भाई साब कुछ अकल है आपको मैं इतनी देर से देख रहा हूं आपको हर जगा जाज आके फोटो ले र से अरे पहले आप यहां से चले जाएए जादा मत बोलिये किसको बोल रहा है तुआ है जोइंट वेंचर में जंगा लिया इसने डेली आके हम लोगों को टोर्चर करता है ऐसा क्या नेक्स टाइम जब आएगा ना फोटो ले ने करेक्ट टाइम देखके नीचे डालता हूं से अरे ऐसा कुछ मत करना चलो चलते हैं काम देखते हैं चलो यह सर या भी एमार्ड ऑल्सो अप्रूट सर सैनिटरी वाटर सप्लाय एंड के बी और फैसलिटीज आर अवेलेबल इन और साइट सर आप जब भी फ्री होंगे तो हमारी साइट वीजिट कीजिए सर तो फिर हम बात करेंगे थैंक्यू सर एव एसदे अरे भाई थोड़ा एडवांस चाहिए मुझे सिव को पैसे देने है ए क्या है तुम हमेशा किसी ना किसी के नाम पर मुझसे एडवांस लेते रहते हो आल्रेड़ि एडवांस के नाम पर तुम पचास अजार रुपे ले चुके हो म अरे कैसा है अरे शिवा घर पे चाके आया क्या नई यार बस यहां से गुज़र रहा था ये मिले तुछ सुच्छा साथ ले चलू काड़ी से आएंगे नहीं आए बगर रहेंगे नहीं मेरे साथ आते नहीं अकेले आकर कैसे काम करेंगे बताईए जरा काम करने वाला कुछ भी काम करेंगा ऐसी कहावत है अगर ऐसा है तो आप इसारा काम कर लिया कीजिए और बात है मेरे बाप के जैसी और बता लेवर प्लैनिंग का हो गया सब हम हो गया लेंड डेवलप होने पास कितना अच्छा लग रहा है ना वो सब रहने दे भाई प्रोग्राम कंफर्म है ना अरे हंड़ड परसंट कर फाम है यार जाने के बाद कैंसल नहीं होगा ना तो पागल है क्यो यार प्रामिस यार अच्छा हाँ लाया क्या ये लो भाई कितने हैं पाच हो जा रहा है ठीक है जाओ क्या रहे किस किस को कितना देना है बुक में लिखके रखा आए बराबर चेक करके बेजो और जैसे तुमसे पहले वाले आदमी ने किया था वैसा कुछ भी मत करना बालू हम लो के घर में भाड़े से रहने के लिए एक लड़की आई है ठीक है मा आप समझ लीजी और पूछताच कर लीजी इसब पूछताच कर लिए विचारी के मा-बाप नहीं है और एक भाई है बोल रही थी वो भी मुंबई में ही रहता है यह गनगनना लेकर आया है बेटा दिखने में बहुत अच्छी लड़की लगती है यदि गनगनना लेकर आया है तो अच्छी ही होगी मा हुसी किराया आडवांस में ले लेना और रूम दे देना ठीक है मा फ़ेखे यह गनग Vegna आया तो घर दे ही देते हैं घर कन्फ़म हो गया ना, मेरा कमिशन दे दीजिये ठीक है, बाहर कही खाना मत खाना, घर पर ही खाना, समझ गये ना बिटा यह लीजे ओके मा, बाइ मा दीदी, आप वाला कमिशन ? मैंने मेरे बेटे को बोला है, वो दे देगा ठीके ठीके, ओके ओके, मैं चलता हूँ हाई बाला जी हाई यार हाई दोस्तो, अरे यार इतने जल्दी आ गए यार वो भैंस को ले जाने के लिए टाइम तो निकालना पड़ता है ना हाँ यार, बिल्कुल सही बोला कहा जा रहे हो, कितने बज़े आओगे, सारी डिटेल दो मुझे, मुझे मेरी मा को बताना पड़ता है यार अगर उसे छोड़ा तो मेरे भाई को पक्का बोलके जाने वाला है भाईयो, सुनो, लड़की के साथ जाने वाला मैटर ना मा को बिल्कुल नहीं बोल सकते, आई बात समझ में आ गई से बात है, ठीक है, चलते है चल चलते है, हाँ यार, उसको फोन तो लगा अरे देख, हूँ आ ही गया पीशे से अरे यार, खिड़के से बाहर तो देख हलो, कितना भी बोलेंगे तो बरावा टाइम पे नहीं आएगा प्रोग्रेम में जाना है, फिर भी रेडी नहीं हूँ अभी तक अरे बाबा, आ रहा हो दो मिनिट में तयार हो के अंदर से यार, दो मिनिट नहीं चाहिए तो दो घंटा वेट करेंगे, पर महरवानी करके रेडी हो गया आजा अरे तुम लोग चुचा बैटो याँ पर, फोरन परफियूम मार के अब ही आता हूँ मैं अरे यार, लाश पर डालने वाला परफियूम खुद पर डालोगे ना, तो तुम भी मर जाओगे अरे, तुम गधों को क्या मालम परफियूम के महक अरे गधों कोई नहीं भाई, हाथी को भी परफियूम नहीं पता होता ऐसी बात है सेंट मारने के चक्कर में अंदर ही सेटल मत हो जाना जल्दिया हाँ डैड आ बेटा बैट जा नए डैड टाइम नहीं वेट अकेले तो मैं भी नहीं पीऊंगा डैड प्लीज समझा करो सब फ्रेंट बाहर वेट कर रहे मेरा यू केरी ओन इंजॉय अगल आजाओ बाप बेटा बोले तो आपके जैसे होने चाहिए लेकिन भाई भाई बोले तो इस जैसे नहीं होने चाहिए मेरे भाई के बारे में अगर कुछ बूला ना तो जान से मार दूंगा बता रहा हूँ और मेरे आने से पहले पाटी शुरू कर दी चेर्ज अंकल आप जॉन के साथ सिर्फ खाते पीते हिए याप फिर ओ भी शेयर करते हो साथ में आप सही में लाइफ को अज़य कर रहे हैं चलो यार चल्दी लेट हो रहे हैं यार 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 यह वाद हमारे तिगड़ी अलगी है एक मिनट बेटी आप पहली बार आ रही हो ए टाइम में पहले बाहर से परिकर्मा करके फिर अंदर जाते हैं ठीक है बेटी जाओ बागवान मेरी सोची हुई सब इच्छा पूरी कीजिए कौन है ये लड़की? फोरेन में एजुकेशन खत्म करके शायद आई है हमारे गाओं की लड़की भी नहीं है बरतन घिस घिस के परंपना निवाने वाली हमारी बहु भी नहीं है दिखने में तो तेबदाज जैसा है बाजू में कुता भी नहीं है हाथ में बॉटिल भी नहीं है दिखने में समार्ट है ओके ट्राई करते हैं बालू हा मा बिटा मैं भी मंदिर जा रही हूँ तुम्हारे लिए नाश्ता रेटी करके टेबिल पर रख दिया है खा लेना क्या रखा है मा बहुत थोड़ा सा आधा दरजन चिकन आधा दरजन अंडा हाफ लीटर दूद बस यह थोड़ा है मा और नहीं तो क्या तुम्हारे जैसा जिम करने वाला इतना खाएगा नहीं तो कैसे चलेगा यह सब खाके बॉड़ी बिल्ड करोगे तभी तो आयरावता हजार बात राए करोगे तो भी आरावता के दर्शन नहीं होंगे अरे अरे बाहर आये मैं कुछ नहीं करूंगी आप कौन है और मेरे घर पर क्यों आई है मैं तुम्हारे भाड़े की घर के लिए नहीं आई हूँ मुझे आंटी जी से कुछ बात करनी है मम्मी घर पर नहीं है मंदर गई है ठीक है ठीक है आप अपना पोस्स कंटिन्यू करिए वैसे ना आप भी ठीक ठाक ही दिखते हैं हलो कोई घर पर है क्या अरे तुम्हारी आखों के सामने दिखाए नहीं थी आप ऐसे क्यों बात कर रही है मैं इस घर का ओनर हूँ आप ही इस घर का ओनर है सॉरी सॉरी मैं तब आपके घर आई थी आपने अपना चेहरा ही नहीं दिखाया मुझे कैसे पता चलेगा खेर छोड़ो कोई बात नहीं घर पसंद आया क्या घर पसंद नहीं आयेगा तो advance दूँगी क्या ऐसा नहीं है formalities के लिए बोला ऐसा क्या ठीक है ठीक है आपका नाम क्या है बताया नहीं मेरा नाम बाला है hologram factory dealer oh very good आपके कितने बच्चे हैं मैं चार पोतों का दादा बन गया हूँ क्या बोल रहा हूँ आप किसी से प्यार करते हो क्या अभी अभी प्यार करना शुरू किया है आप बहुत smart हो I like you me too क्या या हम लोगों को यहां छोड़कर वहां के लिए मज़े कर रहा है यह तो पर्मोशन पर चल रहा है यह लोग कहां से टपक पड़े है इस एरिया में रास्ते की कुट्टे जादा है लगता है दर्वाजा खोलते ही सब के सब अंदर चले आते हैं इनसे मिलो सिर्दू लेंड डेवलपर हाई नमस्ते यह जॉन जॉइंट वेंचर में अपार्टमेंट बना रहा है है मैं हूँ जॉन नाम तो सुनागी होगा और यह है अपना शीवू फाइनेंसर इसका भाई इंस्पेक्टर है इसी इलाकर में नाम कोई बश्चा यह बढ़िछ वाले ही नाम की बश्चाब बढ़े स्काव अब होगा वाद में चर्था आपको बाद मेंम अंवे इस में अखेक्ञ इब हाई यह कोई आपको बाद में काल करुं किया knap कुछ तेर में आती हूँ ओके ब्रादर ओन ब्रादर है नई भाड़े का है तो फिर ये कौन है मजाग बन करो ओन ब्रादर से भी उपर है वो अभी अपना हॉस्पिटल चला रहे है मैं भी वहीं पर काम करती हूँ वो तो मुझे पर मालूम है तुम्हें कैसे मालूम है वो क्या है न मैडम वो जो कुंडली आपने उनके सामने रखी है वो आप हमारे सामने रख दीजे क्या पता कुंडली हमसे मिल जाए प्यार प्यार की बात मुझे बोली अब सारे गाउं को बता रहा है आप क्यो चुप है जबान नहीं है कुछ बोलिये ना जैसे तो आपने हमें बोलने की इजाज़त दे दी तब से आभी बड़ कर रहे थे सॉरी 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 तो आपने प्रवलम स्माइल फ्रस्टां फोटो ले हैं मेरा सिंगल फोटो क्यों सब लोग साथ में सेलफी लेते हाँ जाए नाइस आडिया कमान आपने प्रव्र थे श्रॉण आपने नहीं प्रवाइगी हाँ लाम है कि याः आए ways aishu can i get your number why say leave it let's write 7022 621 889 thank you my bike is here I'll drop you I have the wallet फुरेट में भिलेट, तैंक्स लोट पर औल यर लाव, ऐस ब्रादर मुझे आप में से कोई भी ड्रॉप कर सकता है, निकलो, यह रहो, वाट डिद यू से नमस्कार स्वाइव, रहो रहो, रहो सर घबरानी कोई बात नहीं है न या शी इस वेरी फाइन दो दिन में इसको डिस्चार्ज करके ले जा सकते हो ओके सर अभी आप कैसी हो? मैं अभी अच्छी हूँ आप सेहत मंद हो ना किसी भी बात के लिए जादा सोचना नहीं ठीक है? टाइम से खाना, टाइम से सोना ठीक है? मैं तुम से कला कर मिलती हूँ सर नमस्कार पासपोर्ट के लिए अपलाई किया था वेरिफिकेशन के लाया है क्या सर? वो आज आया नहीं है, सौमवार को आएगा, तब आके देखो वो आया की नहीं, जरा देखिये बताईए ना नहीं आया रहे, बहुत अर्जेंट है सर प्लीज देखिये ना सर, आएगा तो वेरिफिकेशन के लिए हम ही आएगे अभी तुम जाओ, तुम्हारा नाम क्या है? राजा सर, देखने में तो कबाड़ी लगता है और घरवालों ने नाम राजा रखा है ठीक है, पासपोर्ट का अखिर करेगा क्या? दुबई में जाकर उंड चलाओंगा, सोच रहा हूं सर सर मेरे जग्गू को किसने मारा कुछ पता चला देखिए, आप लोग यहां रोज रोज पुलिस स्टेशन में आके परिशान मत होईए आपका बेटा मेरे भाई जैसा है आप परिशान मत होईए, मैं देखता हूं जीज यार, आईशो सुबा जब घर में आई ना तब ऐसा लगा जैसे देवी आ गई हो अगर ऐसा है, तो उसकी फोटो सामने रख के पूजा किया करो खुणने मिलेगा सेलफी लेते वक्त ही सोच लिया था, कि उसी से शादी करूँगा मैं डिसाइड करता हूं तो चीजे करके ही रहता हूं उसके साथ रहते वए मुझे स्वर्ग जैसा फीग होता है उसकी आँके काम हो जैसी, उसका बदन सौन दरे जैसा उसकी बातें बासुभी के जैसे, उसके आगे जुकना ही चाहिए लेकिन एक बात करेक्ट है यार, भाई बोलके ड्रॉप करो, मजाग कर रही थी, मैं तब ही समझ गया था वो प्यार करेगी ऐसा बोड़ा है तू मैं अल्रेडी उससे प्यार करता हूं यार, प्लीज, तुम अपना ख्याल न, बदल डालो सॉरी गाइस, तुम सब लोग बहुत पीछे हो, मेरी मा मेरी शादी के लिए एक बहुत अच्छी लड़की ढून रही है सॉरी गाइस, तुम सब लोगों के लिए बैड न्यूज है, हम दोनों का अल्रेडी फर्स नाइट हो चुका है कमिंग संडे, चर्च में शादी हम लोग की बस बस, बहुत हो गया, मुबंद करूँ हां मैं उससे प्यार करने लगा हूँ, उसी के साथ शादी के सपने देखने लगा हूँ होने वाले बच्चों के नाम भी सोच लिए हैं मतलब हम सब लोग उससे प्यार करने लगे हैं यस, हम मैंसे किसी भी एक से वो प्यार करेगी, तब तक हम अपने प्यार का इजार उससे नहीं करेंगे करेक्ट यार, हम मैंसे किसी एक को उसे ही सिलेक्ट करने दो ओके यार, जब वो हम लोगों मेंसे किसी एक को सिलेक्ट करेगी, बाकी के लोग भाई बनके अपना फर्ज अदा करेंगे, उसकी शादी करेंगे, ओके लड़की गाउं में जब से आई है, तब से तुम लोगों के बरताओं में परिवर्तन देख रहा हूँ, फिर भी ये सब गलत हो रहा है, तुम लोग प्यार में हार गया, मैं यह नहीं बोल रहा हूँ, बलकि जो सीखा वो बोला, तुम लोग का हो गया, तुम सब लोगों को एड़वाईस देने का योग मुझे है की नहीं, पता नहीं, लेकिन ऐसे प्यार मत करो, बोलने का योग ये है मुझे, एए सुनो वो में बोलना चाहिए प्लीज प्यार के चक्कर में अपनी लाइब खराब मत करो निकल जा वरना पिठेगा अरे अरे मैं तो तुम लोगों को समझाने आया था अरे मैं अपने ही सर पे खुद क्यों नहीं मार लेता अब वो भगवान ही तुम लोगों को समालेगा अरे यार ये भी न गधा है राइट राइट झालेगा अरे मैं उक्रीचक ढ'll फस्ट हिसम धुद को समय ही जगThe े झालेगा आप समय ही तुम लोगों तुम समय को समय ही तुम लोगों के लिएने ही कज़िछी ये तूनों क करतला आपन समय ही वμέले है जवागाल आपन झाल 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 हलो सर मैं हवलदार सतीश बोल रहा हूँ हाँ बोलो सतीश सर वो लंबू विक्रम का उठा कर लेकर आए है ठीक है उसे लॉक अपेंड डालो मैं आता हूँ जी सर ये देखो कैसा विल्डप दे रहा है क्यों रे ऐसे क्यों घूर रहा है एरोपलेन चड़ाओं क्या वो सब रहने दो क्या बोले उनसे तुम क्या सुनाई नहीं दिया क्या तुम मुझे उठा के लेकर आये क्या ये स्वामी राजेंद्र का नाम बोला इसलिए मैं आया चोड़े लंबू तुम कोई दूसा थोड़े नै हमारे यादमी हो न चलाओ चलाओ अभी मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा कौटर को कोटी नमस्कार करके आयेगा न तब ही मैं बात करता हूँ अरे इरे मैं इसके सामने क्यों बात किया गलती हो गया न गलती किया ओहो लॉक आप खोल रहा है नमस्कार सर इस केस की मैंने हर जगा इंक्वारी की ना ही किसी पर डाव्ट हुआ ना ही कोई प्रूफ मिला और ना ही मिलेगा लेकिन तेरे पे सिर्फ मुझे ही नहीं हर किसी को डाव्ट है आप बोल रहे हो कि जैसे मैंने ही मडर किया हो सो तु मेरी बात को एहमियत नहीं दे रहा है है ना एहमियत यहां हूँ सर इसलिए मैं दो दिन से यहां पड़ा हूँ मारू मत सर मारू मत मैं वापस आके दुस्से पूछूँगा कि सच्चा ही क्या है बोला नहीं तो ठीक है सर ना जीने के लाइक रहेगा ना देखने के समझा तुमने शिवा से जो पैसे लिए थे वापस दे दिये लेकिन मैं क्या करूँ समझ में आ रहा है उस दिन ऑफिस में बोला के वाउन किया था आज टाइम खत्म हो रहा है अभी थोड़ देर में व इधरी आएगा क्या सिवा रहे शिवा क्या करेगा मैं उसको वहीं बराबर करता था लेकिन उसे भाई का मूँ देखके छोड़ दिया मैंने उसे उठ जा उठ जा थूए तेरी जिन्दगी पर दिखने में बीडी की तरह दिखता है और इतना बिल्ड़ ले रहा है तुमने जो बोला उसे पता चलेगा ना दड़ा के दड़ा के मारेगा अंबुलनस बुलानी पड़ेगी तुरू ए ठीचरद भाई चौड़ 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 यार जल्दी ले यार चाय पिला है क्या भाई पहले से दुकान पर नहीं आ रहे हो मैंने पैसा नहीं दिया इसलिए दूसरी जिगह अड़ा बना रहे हो क्या रहे अब उन्हें घर आने बूली है तुम सब जब से लड़की मिली है अरे बताओ तो सही कौन है वो मिलवाओ हमें भगाने के लिए वो गाली नहीं है शेर करने के लिए वो खाना नहीं है ओके वह ऐसी वैसी लड़की नहीं है फ्रेंड मतलब हम भी जानते हैं कैसी वाली फ्रेंड देख बेटा चुप बैट वरना अच्छा नहीं होगा अब उनको भी एक चांस दो बाड़े का घर है मेरा अब उनको भी मिला देना उससे बाड़े का घर तेरा रहेगा तो मेरी गल्फरेंड पे तू लाइन मारेगा क्या शाणा समझ रहे तू बेवकुफ हूँ मैं चुप चांप खड़ा रहे लगता है सारे के सारे जान देने लगे हो उस पे तुम सब कभूत्रों को अच्छे से तयार गया है शोरे ने एक लड़की के लिए रोड़ पे मारा मारी कर रहे हैं ये लोग इन लोग को ऐसे ही छोड़ेंगे तो मेरी हालत खराब हो जाएगी फुलिस चौकि में फोन करता हूँ तुमारे सारे के सारे डोकमेंट्स सही हैं लेकिन अभी तुम उस एड्रेस पर नहीं हो ना सर मैं वही हूँ ग्राउंड फ्लोर से फस्ट फ्लोर में ऐसा है तो जाओ मैं रोंग एड्रेस मेंशन करके भेज दूँ सर प्रॉमिस पैसा लेलो सर कोई बात नहीं तुम आराम से पैसे लेकर आओ तुम जब भी लेकर आओगे मैं साइन करके देता हूँ लेकिन एक बाद याद रखना एक बार रिजेक्ट हो गया ना फिर कभी पासपोर्ट नहीं मिलेगा क्या यार ये तो अजीब शकल बना र इसलिए मेरे भाई के चंगुलें फसे हो मेरे हाथ ने फसता तो जग्गू के जैसे तुमें भी शिव के पास भेज देता इस शिव को शिव के पास भेजने वाला आस तक पैदा नहीं हुआ है समझे और होगा भी नहीं ये फिल्मी डालग मत मर भाई सेरियस हो के बात कर ब ये दुआ करूं या ना करूं बाहर आने के बाद पता चलेगा सर एक मिनट क्या राजिश कैसे हो ठीक हूं सर पांच बजे नहाना छे बजे फूजा अच्छा बजे नास्ता एक ही चेंज है कभी लवर को फॉलो करता था अब लव करने वालो को फॉलो करता हूं 99% लड़के लोग लव करते हैं लेकिन 1% का सक्सेसफूल होता है इसलिए ऐसे लड़के लोग को उनके पेरेंट के सामने डाल देता हूं बस इतना ही काम है मेरा अच्छा काम कर रहे हो तुम आपका भाई शिव और उसके कुछ फ्रेंट्स एक लड़की के पीछे घूम रहे है सर सर में कितना भी बोल रहा हूं वो समझ नहीं रहे हैं आप थोड़ा समझाइए सर शिव और उसके कुछ फ्रेंट्स लोग गुंडा कुमार के साथ सड़क परी जगड़ा कर रहे थे सर मैंने अपनी आखों से ही देखा अच्छा सर मैं चलता हूं यार क्यों गुलाया होगा उसने अंदर चल उनसे ही बुच के बताता हूं शिव कर यार मजाग मत कर मेरे साथ शार महीने पहले मार खायतियत तक याद है अब तक बदंदर करना मेरा यार ये छोड़ना चल चल सिद्धू निकलते हैं सुनो शिव को पहले भीजते हैं बात में हम लोग जाते ठीक है अहां क्या टाइमिंग है क्या अच्छा एडिया जाते हैं और लेके आते हैं तुम लोगों को ने सेपरेट बुला के मारेगा चलेगा तुम लोग को हां ठीक है चलो साथ में चलते हैं अरे आजाओ ना क्या बात है आज तीनों लोग साथ में आये हो आएसे खाके जाएंगे इसलिए आये हैं हमें भाई ने बुलाया है चलो ना तुम लोग बैटो मैं कॉफी लेके आती हूं जब करने के लिए को मंत्रतों दे देना उसे करते हैं कॉफी पिलोगा आ रहा है आ रहा है यह चुब बैटो नमस्कार भाईया बैटो पता नहीं अब यह तीनों क्या बात करेंगे भाई कौन से मूड में कुछ समझ में नहीं उगले हफते हम हमारे शिव के लिए लड़की देखने जा रहे हैं उससे पहले उसके मन में क्या है बस यहीँ जानने के लिए मैंने तुम सब लोगों को यहां बुलाया नहीं, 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 हाँ भाई, एक लड़की से प्यार करता है वो, ये बात तो शिव से पूछ सकते थे ना, वो बता देता है लीजे, ले लो, हाँ, ठीक है, उस लड़की का एड्रेस दो, मैं जाके बात करता हूँ, पन्वेल किये भाई, वहां से अब तक सिगनल नहीं आया है, सिगनल आया कि नहीं, मुझे नहीं पता, एक महीने का टाइम देता हूँ, कब तक डिसाइड हो जाना चाहिए, नहीं तो, मेरी पसंद कियो लड़की से चादी करनी पड़ेगी, यार कॉफी ठंडी हो गई है, जंदी भी हो, पो जाने दे शंदी, मैं इन लोगों ने बात की, तो हो जाएगा बेडा गर्ग, हाँ भावी, ए शीवू, अरे तुम्हें पता नहीं है क्या, तुम्हारे प्यार की बाते अगर तुम्हारे दोस्त लोग हमें बताएंगे, तो उसका रिजल्ट कुछ और ही होगा, हाँ भावी, हम लोग सब बोल रह प्यार का मतलब जानते हो तुम, प्यार का मतलब होता है, जहां कलर ना भी हो, वहाँ भी कलरफुल दिखाई देता है, ऐसा होता है प्यार, भाशा नहीं रहेगी, तो भी जानवर को समझ में आता है, एक लड़की के जिंदगी में एंट्री होने के बाद, बाकी सारे दोस् भाई, बाप, मा, बहन, ऐसे संबंदों से हम उन्हें बुलाते हैं लेकिन फ्रेंड की बीवी को बीवी बोलके, फ्रेंड के पती को पती बोलके किसी भी संबंद को बढ़ावा नहीं दे सकते किसी एक के लिए तुम लोग उस लड़की को छोड़ दो चाहे वो कोई भी हो, मुझे इस बात से खुशी होगी हाँ, भावी, आप सही बोल रहे हो ये सब बाते उसे मालूम है क्या? उसे नहीं मालूम, भावी उसके पता होने से पहले तुम लोगों को निर्णे लेना होगा दिमाग बोल रहा है तुझे ना चाहूं दिल बोल रहा है तुझे चाहूं तुझे याद करता हूं तो तुँ आँकों के सामने नजर आती है तुझे याद नहीं करता हूं तो भी मेरे साथ ही रहती है ये तुझे कैसे बता हूं? प्राइब बोल रहा है प्राइब बिल रहा है ये विवे प्राइब बड़त मेरे सामने प्राइब लिवे ले बोल रहा है तुझे नहीं करता हूं क्या हो गया अभी तक इन लोगों ने एक मैसेज भी नहीं किया एक फोन भी नहीं किया मैं फोन करी हूँ तो रिसीव भी नहीं कर रहे है कहीं कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हो गई कौन है एक आईशू का फोन है हा मा हाई आईशू गुद मॉनिंग क्या गुद मॉनिंग हाँ मैं कल राज से तुम सबको मेसेज करी हूँ तुम मैंसे किसी ने भी रिप्लाइ नहीं किया नींद हराम हो गई मेरे आईशू स्पीकर ओन करो हमें भी सुनना है अरे चुप क्यों हो सिंदा हो न तुम क्यों आरे तुमने मेसेज कर जवाब नहीं दिया तो मुझे लगा कि कहीं तुमारा आक्सिडेंट तो नहीं हो गया ऐसा कुछ भी नहीं है मैं बिल्कुल ठीक हूँ थोड़ा सा बिस्निस का टेंशन था जस्ट शट आप वटेवर फ्रेंज और फामिली को ऐसे भूलना नह अच्छे यह ना ओक्या एशू सारी इस ओके फ्री होकर मुझे कॉल करना बाइ ऐसी रड़की से प्यार करने के सोच रहा है फूल तुम जो गलती कर रहे हो ना आज समझ में नहीं आएगा कल वो जब किसी और से प्यार करेगी तब समझ में आएगा तुम्हें तब ही पता करता है वो बहुत ही डिसंट है पापा को मालूम पड़ेगा तो मालूम क्या पड़ेगा मैं खुद ही बोल दूंगी देखा तुमने मेरी बेटी को जिन्दीगी में निर्ने कैसे लेना चाहिए मेरी बेटी को देखकर सीठना चाहिए तुम्हें लव यू मम्मी बाइ माम यह मेरी बात सुनेगा ही नहीं लड़की को लड़की को लड़की के जैसा पाला तुझे अच्छी परवरिश करने के लिए बोला था तुने ये परवरिश दिये सही है सही है अच्छी बात कहीं तुमने क्योंकि आप मिलेटरी में थे ना अभी तो आप रिटायर होके आ गए है ना तुमने ही अपने बच्चों को खराब किया है बेटा बेटी बोलके लाण प्यार में बिगार दिया है उन्हें और अब मेरा सिर खा रहे हो वो बिगड़ा बिलकुल भी नहीं है वो अच्छा ही है मैं उसके बारे बात नहीं कर रहा हूँ तो मैं बोल रहा हूँ मैं अपने बच्चों को खराब नहीं कर रही हूँ मैं बस उन्हें तरक्की करने के लिए बोलती रहती हूँ बस बस तुम ये तरक्की करवा रही हो सब घरों में बाप को बेटी पसंद होती है और मा को बेटा पसंद होता है हमारे घर में तो कुछ अजीबी है बीवी घर चलाएगी तो सब घरों में ऐसे ही होगा सब अजीब अजीब वो सब मुझे पता है, बात मत करो, चुप रहो आई आई प्रसाद नहीं खिलाओगी क्या क्या रे, जब तक मुझसे रिजल्ट नहीं मिलेगा, तब तक तुम लोग मंदर नहीं आओगे क्या इतने सारे पेड़, जब तक में प्रपोस करने वाली एक जोड़ी तुम्हारा प्रपोस करने का स्टाइल मुझे बहुत ही पसंद आया इतने सारे पेड, पेड की बीच में तालाब, तालाब की बीच में एक बोट, उसमें मैं और तुम, बहुत सारी बारिश, एक चत्री, मुझे इस जगा लेकर जाओगे ना तुम, आइसा सब कुछ फील कर रहे हो क्या, यह नौटी बॉय, आई लव यू जॉन, कुं, यह इसे क्यों कर रही है, इस क्या थाया, इसो प्लान की रहे है, यह विता है, यह जब काया है, यह जब भी जिए प्लाब काया है, यह जब कोँ म मुदि को को ने सब्क्राइश, जब कर द exists, थैसे यह जब की अट, में बाला जी लेकिन तुम सब लोग मेरे दिमाग को अच्छे लगे मेरे मन को नहीं इन फ्यूचर तुम में से कोई भी मुझे अच्छा लगाना तो मैं तुम लोगों को बताऊंगी जरूर वरना हम दोस्त पन कर रहेंगे तुम सभी लोगों को मेरे दोस्ती पसंद है तो कंचिन्यू रखो नहीं तो लो नीड घर में रहती हो तो बहुसे डर के काम करना पड़ता है अरे यहां किसे डर के काम कर रही हो डिस्चार्ज होने के बार घर में ही जाते हैं न लक्ष्णी लक्ष्णी Tur这个 दो प्यारे से बच्चे हैं तुम बोलोगी, तो कितनी भी तकलीफ हो, भागे-भागे आते हैं, इससे बढ़कर और क्या चाहिए? ऐसे तो दोनों बच्चे मेरे लिए जगडा करते रहते हैं ठीके ठीके, अब तो में इमोशनल मैथ हो जाओ नहीं होती, लेकिन बच्च चलाने के लिए बेटा तो चाहिए ना कितने दिन तक माबाप लड़का और लड़की देखते रहेंगे? अरे, लड़का और लड़की नहीं देखना चाहिए, अच्छा मन होना चाहिए तुम बहुत अच्छी बाते करती हैं ठीक है, लक्ष्मी, आँ ठीक है, बाइ, बाइ वाट हैपनद माइ सन, काफी दिनों से तुमने मेरे साथ ड्रिंक्स नहीं लड़की देखते हैं ठीक से खाना भी नहीं खा रहे है, मुझसे बात नहीं कर रहे हो, बोलो, क्या बात है प्यार धेड, प्यार प्यार व्यार के चक्कर में ना ही पड़ो तो अच्छा है बेटा दाना डालके पंची को पकड़ना चाहिए, तुम कहो तो मैं तुम्हें कुछ आइडिया देता हूँ मुझे पता है डाइड आपके आइडिया देंगे ओके, ओके माई सन, सीरियसली मैं तुम्हें एक आइडिया देता हूँ इस अपार्टमेंट के चार फ्लैट्स, मैसूर, कांजी वरम, बनारस, इसके साथ गोल्डन डाइमंड्स, गिफ्ट में दे दो, तो तुम्हें प्यार करने की जरूरत नहीं बल्कि तुमसे ज्यादा, वो तुमसे प्यार करेगी सीरियस होके, एक अच्छे बाप के जिसना आइडिया दो मुझे मैं तुम्हारे साथ कभी बाप की तरह रहा हूँ क्या? वो मेरी गलती नहीं है, मुझे गुस्सा मत दिलाए जाए, आप चले जाए अभी तुम बहुत गुस्सा में हो, जब मेरा बेटा बन के आओगे, तब बात करूँगा मैं वापस वही पुराना जॉन बन जाओ, सपना मत देखना प्यार करने वाला हर एक लड़का तुम्हारी तरह बात करता है लेकिन जाएगा कहां, घूम फिर के यहीं आएगा I will wait for you अरे गधे, मैं तेरा बाप हूँ बाप तेरे धक्का देने तक मैं वहाँ चुपचाप खड़ा रहूँगा मुझे भेड समझ रखा है क्या लव यू ड़ाड मा, अगर आप गुस्टा नहीं करेंगी तो एक बात पूछू क्या है, पूछो नहीं, आप डाटेंगे, इसलिए मैं नहीं पूछता नहीं डाटूंगी बाबा, बोलो मेरी शादी के बारे में आपने क्या सोचा, मा? मैंने कुछ नहीं सोचा, बिटा लड़की बहुत अच्छी है, और वो आपको भी बहुत पसंद करती है, मा? उसको पसंद है क्या? मुझे भी पसंद होना चाहिए ना जानती हूँ वो कौन है, हमारे घर में बढ़ोतरी है, बहुत अच्छी है मन भी उसका बहुत साफ है, बिचारी के माबाप नहीं है, दिल से वो मुझे अपनी मा समझती है देखो बालू, तुम नहीं भी बोलोगे ना, तो भी वो हमारे घर में बहु बन कर आएगी, मैंने सोच लिया है मा, आप मुझे से मजाक तो नहीं कर रही ना? मैं क्यों मजाक करूँगे बिटा, तुम्हारी शादिय उसी से हो जाए, रोज मंदिर में जाकर यहीं मननत मांग कर आती हूँ मैं देखो, तुम्हारे होने वाले बच्चे के लिए, मैं अपने हाथों से स्वेटर बुन रही हूँ बिटा मा, ये सब बातें बना के आप मेरे साथ ड्रामा कर रहे हैं क्या? तुम ड्रामा कर सकते हो, मैं नहीं कर सकती हूँ क्या? अभी तक तुम्हारा खेल था, इसके बाद अभी मेरा खेल है मा इस लफशप के चक्कर मत पढ़ बिटा, हमारे घर में भी एक लड़गी है, उसकी जिन्दगी खराब हो जाएगी इसका मतलब बहने घर पे होंगी तो प्यार नहीं करना चाहिए? प्यार करो, मैंने उसके लिए नहीं रोका, हमें सूट नहीं करता हम जैसे लोग, जाती, खाननान, रिश्टेदार, ये सब चीज़ें जरूर देखते हैं ये सब तुमारे बच्चों की समय में बदल जाएगा पर अभी ये सब सोचना पड़ता है ठीक है पापा, मैं सोचता हूँ अगर तुम प्यार को कंटीनियू करोगे, तो ये जो काम बन रहा है, वो भी बिगड़ जाएगा तेरे पास ज्यादा दिमाग है, तुझे और क्या समझाओं मैं, सोच समझके डिसीजन ले लेना ठीक है मैं चलता हूँ तुम ये सब जो कर रहे हो, मुझे बिलकुल ठीक नहीं लग रहा भाबी, सही है ये गलत, मुझे समझ में नहीं आ रहा, लेकिन एक महीना मैं ट्राइ करता हूँ हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो ओके यू अलवेस थिंग पॉजिटिव मैं, क्यो नहीं होगा, मैं जैसा बोलूंगी वैसा करो, वर्काउट होगा ही होगा भाबी, आप इतनी कॉंफिदेंस से कैसे कै सकती हो ओके भाबी ओके, एनिहाव, अल दे बेस्ट थेंक यू नमस्कर सर आप लोग, आप लोग बार बार आके परिशान नहों ऐसा बोला था न, मेरे पास कोई खबर होगी, तो मैं फोन करके बता दूँगा आपको हॉस्पिटल से फोन आया था रिपोर्ट के लिए, जग्गू की बोला अगर हॉस्पिटल आए तो रिपोर्ट लेकर जाईएगा, यही बात हम आपको बताने चले आया कौन सा हॉस्पिटल है? क्यों जी, क्या बात है, तब यह ठीक नहीं है क्या गर में कुछ प्रॉबलम है क्या? जब से त्मको देखा खाणा, नेंद, कुछ नहीं हो पा रहा है मुझ पे दिहान के बजाये काम पर ध्यान रखो उह, तुम ऐसा क्यों बोल रही हो, और मैं के स्टेट थीब में तुमारे बारे में इसOK आ रहता हूँ, डारलिग मुझे लगता है अब जल्छे मेरा यहांसे ट्रांसफर हो जायएगा कॉन करेगा यहां क्यों करेगा यहां कैसे करेगा मैं देखता हूँ देखने के लिए आख नहीं रहेगी क्यों जी मैं निकाल दूँगी हाँ हलो डॉक्टर प्लीज कम इन टेक यह सिर्ट थैंक यू ये क्यों इधर आये हैं भाई के साथ इन्हें क्या गाम है आशू हाँ लास्ट टो अंडर लीवर रिपोर्ट में जगमौन की फाइल है चाओ से लेकर आओ ज़रा जल्दी लेकर आओ हाँ ठीक है आईशू लक्षम मेडम को फिजियो तेरेपी कर पे लिए हाँ ठीक है ये पेशेंट जनरल टेस्ट के लिए आया था रिपोर्ट नॉर्मल है लेकिन वो रिपोर्ट लेने के लिए आया ही नहीं जैसे सबको इन्फर्म करते हैं उसको भी इन्फर्म किया मेरी शिव के बारे में कुछ बात करने आया है क्या कुछ पता ही नहीं चल रहा है CCTV फुटेज देखे है न कोई क्लू मिला नो डॉक्टर हॉस्पिटल के अंदर जो कुछ भी हुआ या बाहर जो कुछ भी हुआ उसने कुछ फॉलो नहीं किया या मिन कैमरा फुटेज में कुछ भी रिकॉर्ड नहीं हुआ थैंक गॉड नेरे बारे में बात करने के लिए नहीं आया है इसलिए डॉक्टर सीची टीवी फुटेज की एक कॉपी मुझे दीजे शूर सर् वंस अगें अगें या थैंक यू दॉक्टर दॉक्टर, या काम करती हैं क्या सर एक त्रस्ट इन और और तॉक्टर आ आपो इक वत्म ताहिए इसके योपर complaint लिखानी है, मेरे पती को रखके, मुँ में जो आता है, काली बक्टे जा रही है, और मुझे भी मार रही है। क्या मघजमारी है आहाँ हाँ सब कुछ करके अब मेरी कंपलेंड लिखे सर पहले मेरी कंप्लेंड लिखे यह यह को शोड़ दी ज्यादा मेरे साथ मघजमारी मत कर इसके लिए तो मैं उसको अपने पास रखी हूं देखा सर इसको तुम्हारा अफ़तार देखो ना एक जोरू ने लिए पुलिस टेशन है कोई सिटी मार्केट नहीं है तुम लोग ऐसी लड़ती रहोगी तो तुम दोनों को अंदर डालना पड़ेगा जाओ यहां से का है लेडी पुलिस सरंदरी थे मैं फूल गया सतीश यह पुलिस टेशन है यहां बैटके मज़े कर रहे हो तो बोलो उन दोनों को पुलिस टेशन में जगडा करने से मना करने के बजाए उन्हें जगडने दिया वो दोनों जगडा कर रही है और तुम मज़े ले रहे हो हस रहे हो सब खुश हो रहे हो सारी सर क्या इसलिए पुलिस वोर्ट जॉइन किया है तुमने इडियाट्स सब के मामले में करेक्ट है मेरे मामले में क्यों नहीं कौन है? हाँ आई क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? सौरी सर अंदर आए बैठिये सर वो मेरा फैमिली फोटो है उसे देखती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है मेरे माबाप मेरे साथ ही रहते हैं इसलिए फोटो पर हार नहीं डाला आई तेंग यूर वेरी इमोशनल वाट पुड यू लाइक तो हाव? कॉफी? नो थैंक्स आपको मेरे भाई के बारे में क्या लगता है? आप क्या बोलना चाहते हैं मैं जानती हूँ मैं वैसा ही बोलूँगी और ये हिट यू बोलके या तो उसे समझा दो वरना ये एरिया खाली करने के तयारी कर लो क्या सर? दरा रहे हैं क्या? इन फाक्ट मैं आपके भाई के पीछे नहीं पड़ी हूँ वो मुझसे प्यार करता है और खुब मेरे पीछे पड़ा है आपको जो कुछ भी बोलना है अपने भाई को जाके बोलिए शिव के भाई हैं इसलिए आपको अंदर आने दिया अगर सिर्फ पुलिस ओफिसर होते न तो बाहर ही खड़ा करके तुमसे बात करती और वहीं से वापस भेज देती लड़की हो तो ऐसी होने चाहिए काउँ छोड़के शहर आके शहर के लड़कों वो फसाके उन्हें अपने प्यार के जूटे चकर में डालके धन्दा करती है और नाम के लिए नर्स की नौकरी करती है चल मेरे साथ कहां? पुलिस स्टेशन तुम अपने अप आओगी तो जीप में लेके जाऊंगा वरना खसीटते हुए लेके जाऊंगा आओ छोड़िए छोड़िए साल अरे मेरा हाथ छोड़िए चल मेरे साथ चल मेरे साथ चल मेरे साथ आओ पकड़ो आओ पकड़ो चल मेरे साथ चल मेरे साथ चल मेरे साथ पकड़ो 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 लाइफ हे मैंने आज तक जो भी किया वो करके कभी खुश नहीं रहा लेकिन तुम्हें पाने के बाद मैं समझ गया हूं प्यार क्या होता है लेकिन अश्वरया भाईया ने जो आज बताया क्या वो सच है नहीं अब तो फिर तुम्हें अगर सच में मुझसे प्यार है और अगर तुमने मेरी इज़त करी है तो वादा करो तुम इस बारे में कभी बात नहीं करोगे मैंने तुम से प्यार नहीं किया पर तुम मुझसे प्यार करते हो और तुमारे भाई को यह पसंद नहीं आज सुभा यह सब उसी का रियाक्शन था इस बारे में और कुछ भी मत कहना और अपने दोस्तों को भी मत बताना सच्छा प्यार कभी भी मरता नहीं शिवू वो तुम्हारे भाई नहीं तुम्हारे पिता समान है वो जैसा कहते हैं तुम वैसा ही करो वो जो बोले मैं करूँगा लेकिन एश्वरया जब वो मुसे बात ही नहीं करते हैं तो मैं क्या करूँ ऐसा मत बोलो शिवू तुम्हें उनकी बात सुननी ही पड़ेगी मैंने ऐसा बरताव क्यों किया मेरे भाई के साथ प्यार करने के लिए या वो मुझे डरी नहीं इसलिए उसने ये बात मेरे भाई को बोल दी तो वो क्या सोचेगा लेकिन उसने ऐसा बरताव क्यों किया ऐसा लग रहा था जैसे उसके अंदर कोई आत्मा आ गई है एकदम से ये पागलों जैसा बरताव करने लगी अजीब बात है बाराओ साथ तुम्हें बुला रहे हैं ये लो तुम्हारा फोन ये 24 गंटे ओन रहना चाहिए जैसे ही फोन करूँ उसके आधे गंटे के अंदर पहुंच जाना ओके सर जाता हूँ हाँ कौन है बूलो बड़ी बहन बूल रही थी और कौन बूलेगा छोटा हुआ तो भी चलेगा मैं ही शादी करूँगी बूल रही थी लेकिन तुम नहीं उसे मना कर दिया ये बात तुम्हारे मुसे बिलकुल निकलनी नहीं चाहिए तुम्हारा पती सुन लेगा तो जो नहीं होना होगा वो भी हो जाएगा कुछ भी नहीं होगा मैं यही बात कितनी बार उनसे बूल चुकी हूँ वो सब को छोड़ो, कौन है वो लड़की? मेरी से भी अच्छी है क्या? हाँ, उसका नाम है आईश्वर्या हाँ, ठीके ठीके, बाद में कॉल करती हूँ क्या बात है? शेव के बारे में तुम अपनी बहन से बड़ा हसके बात कर रही थी? क्यों? उसका लब सक्सेस्फुल हो गया क्या? नहीं होना चाहिए क्या? यही सोच रहे हैं? नहीं जानू, उसके खेलने के वकट पर मैं बहुत स्ट्रिक्ट था और स्ट्रिक्ट होने के वकट पर मैंने उसे खेलने के लिए छोड़ दिया, ऐसा मुझे लगता है क्यूं? पर हुआ क्या? कुछ होना भी नहीं चाहिए, यही सोच रहा था लेकिन उस लड़की के बारे में सोचे बिना मैंने अपने शिफ को एक महीने का टाइम दे दिया टाइम दे के शायद गलती कर दी मैंने अरे, वो आपका भाई है जी एक महीना क्या, एक साल भी टाइम देंगे तो भी वो कभी गलती नहीं कर सकता उसे दिन बोल रहा था वो कि अपनी पसंद की लड़की से शादी कर दो मेरी पकार शादी कर लेता लेकिन मुझे लग रहा है जैसे कि आपने पहली बार उसकी पसंद का काम किया है सो आप कुछ भी फील मत करो, सब अच्छा हो जाएगा फर्स टाइम, लास्ट टाइम नहीं होना चाहिए इसी बात का डर है सुनो दीदी, एक मिनट रुको मुझे आपसे कुछ कहना है, हर बार मैं भूल जाती हूँ क्या बात है, अच्छा बताईए मेरा बेटा सिद्धू है ना, वो जो तुमारे घर पे लड़की है ना, एश्वर्या उसको बहुत प्यार करता है ऐसा क्या, मेरा बेटा भी उससे बहुत प्यार करता है तुमारे बेटे से नहीं, मेरे बेटे से जोड़ी अच्छी लगती है उसकी दोनों साथ चलते हैं, तो बिलकुल अभिशेक बच्चन और एश्वर्या राय लगते है चुप बैठो माला, मजाक मत करो एश्वर्या मतलब लक्ष्मी लक्ष्मी के साथ ही मेरे बेटे की जोड़ी बिलकुल सही लगती है वो दोनों जब चलके आते हैं, तो कैसी दिखते हैं, मालुम है ध्रवास राजा और राधिका, ऐसे ही लगते हैं मेरा बेटा और लक्ष्मी हेलो सिस्टर, एक मिनट, आईसू धुरुवा नहीं, सुधीब दर्शन और दो जन है क्या? तुमारे बच्चे लोग उन्हें पसंद करते हैं, वो इंपोर्टेंट नहीं है इंपोर्टेंट ये है कि तुमारे बच्चे लोग को वो पसंद करते हैं की नहीं, ये ज़्यादा जरूरी है एह, तुम चुब बैटो, उसकी जोड़ी मेरे बेटे की साथ ही अच्छी लगती है और वो मेरे बेटे को पसंद भी करती है वो चार लोगों में से किसी एक को प्यार करती है या दूसरे किसी और को भी प्यार करती है किसको पता, तुम लोग बच्चों की जल्दी से शादी करवा दो प्यार को उठा के फेक दो, उसके बाद सब कुसे हो जाएगा क्या बोला तुमने? अभी ऐसा बोलेगा तो पिटेगा ये इतना लंगडाते हुए क्यों आ रहा है बही क्या हुआ किसी को फ्री में अडवाइस देके फ्री में लांत कुसे खा क्या है हो समाज सेवा के लिए मिला हुआ गिफ्ट है रज्जा एक चाय दे दो भई दे दो बढ़िया चाय इसके च जबीन को तीन-तीन लोगों को बिश्थे हैं ज्यादा मत बोल चुपचा बैट अरे माँ ओ माँ आ है क्यों रे राजेश किसने मारा तुझे क्यों मारा बस इसी लिए उन्होंने मारा मेरी बोलीवी बात नहीं सुनोगे तो तुमारे साथ ऐसा ही होगा ए जला जल्दी लाइटर देना यार नहीं है यार मेरे पास तेरे पास है क्या यार हमेशा जग्वी हम लोगों की सिग्रेट जलाता था जग्वी हम सब लोगों का मोड क्यों खराब है वाट अपन्ट यह हम सब लोगों को छोड़ कर चला गया आईशू? मैं शिव की भावी हूँ हाँ मैंने फोटो में देखा था अंदर आएए इंस्पेक्टर की वाइफ अंदर क्यों गई? घर को बहुत अच्छे सजाया है तुमने थांक्यू मेरी ममी ने सिखाया है मुझे ड्यूटी के लिए लेट हो रहा है तुम्हारा भाई कैसा है? फोन तो करता रहता है न? वो कब आने वाला है कुछ बताया है? आपको क्या चाहिए? बोले बोलती हूँ लेकिन नहीं बोलना चाहती प्लीज, डोन्ट वेस्ट माइ टाइम ओ, सौरी आईशू तुम्हारा सुबा ही मूट खराब हुआ लगता है अपने भाई का नंबर मुझे दोगी मुझे उनसे थोड़ा बात करनी है क्या बात करनी है? तुम्हारे बारे में, शिव के बारे में जब आपके बात करने का वक्त आएगा खुद नंबर दे दूँगी उस टाइम का मैं वेट करती रहूँगी कभी कभी पसंद करने वाली चीज आसानी से मिलती नहीं है बोलने के लिए ठीक है पर सपनी पूरे नहीं होते मैं निकलती हूँ You are very practical तुम्हें मिस करने की मेरी कोई इच्छा नहीं मैं किसी को मिस करने के लिए पसंद नहीं करती हूँ अब तक मिस्किया मेरे लिए बस उतना ही काफी है ओके, टेक कियर थांक यू सॉरी सर, मैं वो पेशन को मेडिसन दे रही थी आईए जॉन बहुत ही अनलकी बच्चा है पैदा होने के एक साल बाद उसने अपने मा को खो दिया ऐसे सी पढ़ने के समय उसे बाप का प्यार भी नहीं मिला इस उमर में जो सुख मिलना चाहिए वो भी नहीं मिल रहा उसे बुरे लड़कों की संगत में बुरी आदत हैं सीख चुका है मैंने जब उससे पूछा तो उसने कहा कि मैं प्यार में पड़ गया हूँ उसका पागल प्यार देखकर मुझे लगा कि आप उसकी लाइफ पार्टनर बनेंगी बट आप से मिला तो यकिन हुआ कि उसे मा का भी प्यार मिलेगा आप अंजान पेशन्स की इतनी सेवा करती हैं तो अपनों की आप कितनी सेवा करेंगी आपको देखके मुझे बहुत खुशी हुई आप अपने बेटे से बहुत प्यार करते हैं आप जैसा बोल रहे हैं वो अच्छा भी नहीं है बुरा भी नहीं है वो मुझसे प्यार करता है ये सच है कि जूट है ये सब कुछ मुझे नहीं मालूम पर मैं मैं उससे प्यार नहीं करती ये मैं भी बोल दूँगी आप भी बोल देना एक एक के प्यार ममता को देखके उनके घर की बहु बनने की इच्छा हो रही है वो देने वाले प्यार हम दर्दी से मन विचलित हो रहा है बेटा मुझे तुमसे इंट्रड्यूस होने की जुरत नहीं है मेरी भी तुमारे जैसी एक लड़की है और उसका भाई अपना फ्यूचर खराब करके प्यार के चक्कर में पड़ा हुआ है ये सब तुमारी वज़े से ही खराब हो रहा है मेरे बेटे के साथ प्यार का नाटा केलना बंद कर दो मैं जानता हूँ तुम उसको प्यार नहीं करती और कभी करोगी भी नहीं तुम जो चाल चल रही हो वो ये नहीं समझ पा रहा है मैं खुद भी इसी बारे में ही सोच रही थी चितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी दूर हो जाऊंगी इस एरिया को ही छोड़ दूंगी मुझे बहुत खुशी हुई ये जानकर कि तुम उससे बहुत ही दूर जा रही हो मैं ये सोच के आया कि तुम मेरे घर की बहु नहीं बनोगी लेकिन अब लगता है कि तुम एक सही लड़की हो मैंने जो तुमारे बारे में सोचा था वो सब गलत था तुम जहां रहो खुश रहो आयशो तुम कुछ गलत नहीं सोचोगी तुम से एक बात बोलू मानोगी क्या क्या है आंटी बोलो नहीं होगा ऐसा मत बोलना आयशो शादी होने के बाद तुम हमारे साथी रहो ऐसा जरूरी नहीं जहां तुमारा मन हो तुम वहीं रहना ठीक है मेरा सर दर्ध हो रहा है मैं यह सोच रही हूँ कि क्या सही है क्या गलत है मेरी तुक कुछ समझ में नहीं आ रहा ऐसा कोई एक दिन बताओ जो तुम्हें अपने मा की कमी फील हुई हो फील होने के लिए आप छोड़ेंगे तब तो ना आयशो तुम्हें कभी नहीं मिलेगी ऐसा कभी तुमने फील किया नो वे वो नहीं तो दूसरी और दूसरी नहीं तो तीसरी उसके लिए मैं अपना दिमाग खराब कर ने वाला नहीं लेकिन वाइफ बनने वाली एक ही होती है और वो लड़की आयशो होगी तो तुम्हारी जिंदगी कलरफुल हो जाएगी आईशो मुझे पसंद है बहुत पसंद है बहुत ज़्यादा पसंद है पापा आप चिंता मत कीजिए आईशो जगर में बहु बनकर जरूर आएगी एक सैल फोन खरेदने के लिए इतना रिसर्च करना जरूरी है क्या पहले सैल फोन के लिए नोकिया और सैंसन कंपनी थी और अभी हजारों कंपनिया हो गई है और अब तो सब जगे पर आईफोन ही नज़रा रहे है देखते हैं कितना रेट है वाफ न्यूट एप्स लेट्स चेक ये बुक करता हूँ ये ओनलाइन परफेक्ट रहेगा मेरे लिए इसमें ये सारी चीज़े हैं तो पब्लीक को तो पता चलेगी न बाई चांस अगर समाज को ऐसा पता चला अरे तो समाज तो छोड़ेगा नहीं ओ माई गॉड ये सब सच है मान नहीं सकते ये कैसे आप से डेवलप किये जा रहे है ये टेक्नलोजी छे वर्स टेक्नलोजी है तो हाई आई आई हाई प्रेंड कैसी हो हाँ हाई हे अहाँ अहाँ नए मोबाइल है येस कल ही तो लिया मैंने 90,000 का ओ, रेली, एक बार मुझे दिखाना दिखाता हूँ आज सुबह मिलना है करके आदी रात को मेसेज किया था पहले वो तो बताओ, याद है कि भूल गई तेल उस, what's the matter तुम सब लोगों के लिए एक good news है मेरे प्यार को एक्स्प्रेस करने का सोच रही हूँ अभी से अपने प्यार का इजहार करके तीन लोगों को हर्ट करने का मेरा मन नहीं है मेरे प्यार की इजहार के वाक्त सब जगह, सब कुछ अच्छा होना चाहिए सूरज के किर्णों के प्रकाश में लव करती है लव देखता हूँ वो कैसे प्यार करती है ये राज़ेस के रहती हुए गाव में कोई किसी को कैसे प्यार कर सकता है मैं अपने प्रेमी के साथ अपनी जिन्दगिये शुरू करना चाहती हूँ बागी के सभी लोग आकर अपनी विश मांगो वो जगह developing field हो सकता है या तो अलकोलोग factory भी हो सकता है तुम्हारा joint venture apartment भी हो सकता है या तो तुम्हारी पसंदिदे जगह भी हो सकती है See you guys, bye bye ए शीबू, इतने परेशान क्यों लग रहे हो आईशू ने decide कर लिया भावी कि आखिरकार उसका lover कौन है ऐसा है तो तुमसे प्यार नहीं करती क्या मालूम नहीं, बोला है कल बताएगी माई गॉड, तुम्हें देखके मैं तो घबरा ही गई थी कल बोलेगी इसके लिए तुम्हारा मूट खराब हो गया अगर वो किसी और से प्यार करेगी तो तुम कैसे बर्दास्त करोगे इसलिए तो डर लग रहा है भावे की कल क्या होगा भाई भी तक ड्यूटी पे नहीं गए क्या धरो मत सब अच्छा हो जाएगा ओके, एविल ट्राइए ओके, गुड लग ये बहुत ही पावरफुल स्वामी जी है ये अगर खान लेते है ना तो अच्छे पती पत्नी को भी अलग करवा देते है गले पड़ी लड़की को छुडवा देते है भाग के गई बीवी को कौन लेके आया बताओ जराई ने भाग के गई वही बीवी को भी वापस ले आते है अच्छे भले संसार को खराब कर देते है आपकी पावर कितनी है मैं जानता हू ना इसलिए इनको यहां लाया हूँ पहले इनका लव मैटर सॉल्फ कीजिए लव मैटर है मिलाना है या छोडाना है मिलाना है स्वामी जी मिलाना है यह सब नहीं चाहिए माँ चलो माँ तुम चुब बैठो आपके लड़के से वो लड़की प्यार करेगी ही करेगी वो होने के बाद ही आप मुझे एक साइट दे दो बाकी सम्मे संभाल लूँगा वो नहीं हुआ तो जगे पे मेरी परचाई भी नहीं दिखेगी ठीक है आगया आना अरे तीका चो लगवाले क्या लड़की के तरह शर्मा रहा है अरे रे रे क्या है माँ सुनो न माँ सुबा से बिना कुछ खाय पिये पूजा कर रही हो आप एक दिन नहीं आप माँ पूरे एक साल भी आप पूजा करती रहोगी न तो भी मेरे नसीब में आईशू का नाम नहीं लिखा है वो मुझे नहीं मिलेगी माँ ऐसा नहीं है बालू पूजा और प्रार्थना आने वाले अनर्थ को रोकती हैं माँ आने वाले अनर्थ को रोक सकते हैं लेकिन किसी के नसीब को नहीं बदल सकते माँ नहीं बिटा बालू, देखना, कल वो तुम्हारे पास आके, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ बालू, यही बोलेगी वो तुमसे भगवान, शे बहुत इनुसंट लड़का है, अच्छा क्या है, बुरा क्या है, उसे कुछ नहीं बता वो जिस लड़की से प्यार करता है, बस वो अच्छी हो, आप उन दोनों को एक करो अलो, इस स्पेक्टर केमर है, इमेड़ेटल इस नमबर की डिटेस दो, प्लीस नोट द नमबर बोल ये सर, 7022-621-889, सर प्लीस ओल द नाइं सर, प्लीस ओल द नाइं सर, ये नमबर पांच्छी दो से नोट रिचाबल है, इंकमिंग और गोइं रस्रिक्टिड है, प्लीस नोट द देटेल सर, डॉक्तर निटेश बाल्दा, नमबर नॉन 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 एट प्लॉक, मंत्री अपार्टमेंट्स, बैंगलो 34, हालो, हाँ सर, आपने जैसा बोला, मैंने उन चार लड़कों को फॉलो किया, ओके, ठीक है मैं देख लूँगा, तो उसका भाई मुंबई में था, जरूर नितेश ही होगा, दोनों मिलके कुछ तो प्लान कर रहे हैं, गुद इवनिंग सर, आप आप स्टेशन, I saw your message, network problem is heavy here, I am leaving now, I will be reaching, tomorrow early morning, please don't mistake me, thank you, ये गल्ती करने वाला होता, तो message तेखते ही reply नहीं करता, पुलिस डिपार्टमेंट है, आप लोगों को तो किसी पर भी शक हो जाता है, as a well-wisher, brother, guardian, friend, जितना मैं जानता हूँ, आईशू ऐसा कभी कुछ नहीं कर सकती, मैं बोलू या ना बोलू, आप अपने भाई से शादी नहीं कराएंगे, फिर मैं ऐसा क्यों बोलू? आप नहीं बोलेंगे, तो उसे लॉक अप में डाल कर हमारे स्टाइल में डील करना पड़ेगा, बोले डॉक्टर, सोच लीजी आप. आईशू एक बहुत अच्छी लड़की है, हॉस्पिटल में पेशन्ट को जैसे वो देखती है, ऐसे तो एक नर्स भी नहीं देखती, मैं आईशू का भाई, उसका बेस्ट फ्रेंड भी हूँ, मैं नियूरोलोजिस्ट, वो और्थोपेडिक सर्जन, पापा बिजनिसमेन, मा हाउस वाइफ, एश्वरिया आईएसी कर रही थी, सिटी लाइफ पसंद नहीं थी, उसकी एक स्मॉल फैमिली, बट अ ब्यूटिफुल फैम, आईशू तेज रफतार से कार ड्राइव कर रही थी, और उसकी उस तेज रफतार से कार एक्सिडेंट हो गया, और उसी कार ए कैसी है, तु तो जैसे कुछ जानता ही नहीं, मावाप की तिथी के समय आके गया, उसके बाद घर पर एक बार भी आकर नहीं देखा, मेरी वज़य से एक्सिडेंट हुआ, मेरी वज़य से मेरे मावाप मर गए, उसी गम से वो अब तक बाहर नहीं आई, और तुम पूछते करना चाहिए न, और यहां मेरी कोई तकलीफ ही नहीं समझता है, थोड़ा मेरे बारे में तु सोचो यार, प्लीज, ओके इटलीस शादी करके उसे घर पे तो लेके जा सकते हो न, तुमारी कसम घर पे सादी के लिए सब राह देख रहे हैं, मुस्ट प्रभबली वन और अगर एक्सिडेंट होना होता है, तो हो ही जाता है, इतना ही नहीं, अगर मौत आनी होती है, तो घर में भी आ जाती है, जो जो समय में होना होता है, वो होकर ही रहता है, ऐसे ही तुम उनको याद करती रहे, तो घर में रहते रहते मेंटल हो जाओगी मेरे से मेरी आँखों के सामने हुआ मैं कैसे भूल सकती हूँ मेरी घर पे आ जाओ नहीं तो उसके घर पे चली जाओ अटलीस बाहर निकलोगी तो तुम्हें अच्छा लगेगा रिलेक्सेशन मिलेगा तुम बोलो इसे कुछ वसंत के साथ बाहर जाओगे तो थोड़ा रिलेक्स वील करोगी आईशो तुम बाहर जाना चाहती हो तो इसका भाई विनो तुम्हारे माबाब की भी इच्छा थी कि तुम आईएस की पड़ाई करो ऐसे ही तुम अपनी इच्छा से समाज को अच्छा करो और फिर तुम इस तरह से कम से कम तुम इस हैंग ओवर से तु बहार आजाओगे आईशो मैं च्राइ करती हूं थेकर आईशो बाई कि अच्छा अच्छा माइए यह क्या हुआ अच्छा अच्छा जरो चलाओ, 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 चलाओ लो! लो मेा दिख्यूकोण दिख्या कि घोस याख्यूक है लो आख्यूक अजहार दाँ स्बूंभी नी जय आरा गगाँ आरे पागो याख्यूक लोड़ी नहीं पयां कुछ मैपने जोले सब thoughts जूल ने महाँ पागो ये तो मर गया यार और फिर एक्सिएंट हो गया कंप्लेइन की थी आपने वो लड़के लोग कौन है पता चला वो लड़के कहां से आये गाड़ी नंबर क्या था उनके बारे में कोई भी डिटेल नहीं मिली पर उसका ध्यान तो सिर्फ काड़ी में बैठे हुए लोगों पर ही था आपने उन लोगों को ढूणने की कोशिश नहीं की आईशू को बचाने के उपर ध्यान था कैसे भी करके वसंद के साथ उसकी शादी करवाने की कोशिश की उसका दिल तो भगवान का दिया हुआ गिफ्ट है और लड़की की इससत वही तो उसकी पवित्रता है आईशू ले लो रोना बंद करो जाने वाले के पीछे हम नहीं जा सकते इतना तो समझो और कितने दिन बगएर खाय पिये रहोगी तुम तबियत खराब हो जाएगी कम से कम जूस तो पीलो नहीं चाहिए प्लीज भाई मुझे कुछ भी नहीं चाहिए ठीक है मत पियो देख वसंद मैं कितनी बार बोल चुका हूँ लेकिन कुछ सुनी ही नहीं रही तुम ही समझाओ आईशू शौरी बोल के जलने वाले आग में तेल डालने की मुझे इच्छा नहीं है ऐसा सब क्यों हो रहा है मुझे कुछ भी पताने चल रहा है तुमारे साथ ही क्यों हो रहा है मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है ये सब देख रहा हूँ तो इतना सब कुछ हो गया मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा है बताओ मैं क्या कर सकता हूँ कोई बात नहीं छोड़ो एक भाई मेरे अंदर है और एक भाई मेरे साथ में है वसन तुम कैसे भी करके इसको अपने घर ले कर जाओ नहीं तो यह यहाँ पर भूगी मर जाएगी ओके नितेश तुम इसको तयार करो मैं लेके जाता हूँ स्वेर मैं कुछ भी नहीं करूँगी आप जा के आए टेक केर आशू मैं सुबात आऊ सब के लिए मैं ही कलंक हूँ पिछले जनर में मैंने क्या पाप किये थे मुझे पता नहीं परिशान हो गई हूँ मुझे मौत भी नहीं आती नहीं आएगी आईशू तुम्हें मौत नहीं आएगी क्योंकि तुमारी जान मेरे पास है मैं तुमको मरने नहीं दूँगा आईशू तुम्हारे माता पिता तुमसे दूर नहीं गए हैं तुम्हें पास ही हैं तुम्हें भरोसा रखना चाहिए तुम्हें हिम्मत रखनी चाहिए तुम रो रही हो घुट घुट के रो रही हो तुम ऐसे रहोगी तो वो नहीं रोएंगे कि आईशू प्लीज समझो यार प्लीज खाना खालो चलो आकरो दैट्स लाइका गुड गाल मुझे तुम अपने घर पे ले चलो आईशू वो नहीं हो सकता है घर वाले नहीं मानेंगे तुम्हारे घर में मानेंगे नहीं तुम मेरे करीब क्यों आए आईशू मैं तुम्हे बहुत प्यार करता हूँ तुम्हें लाइफ लॉंग में छोड़ूँगा नहीं बट मैं तुमसे शादे नहीं कर सकता मतलब तुम्हारे कहने का मतलब मुझसे शादे के बग्यार आखरी तक मुझे अपने साथ रखोगे क्या बी प्रैक्टिकल आईशू जिस लड़की को चार-पांच लड़कों ने रेप किया हो उसे कौन माबाब गले लगाएंगे चार-पांच जन रेप कियो लड़की के साथ सोने के लिए मानेंगे क्या मानेंगे क्या मानेंगे क्या आईशू क्या कर रही हो ये मानेंगे क्या आईशू तुम्हारे साथ सादी करके मैं कैसे रह सकता हूँ तुमने अपने दोस्त को भी दौका दिया है आइशू क्या कर रिचा बिचा नहीं चुमुंगे माड़ा लूगे तो आपके कहने का मतलब है उसके अंदर कोई भूत आता है एक नियूरोलोजिस्ट होने के नाते बता रहा हूं उसके उपर भूत भी नहीं है और भगवान भी नहीं है ये एक भाई का भरोसा है उससे multiple personality disorder है वो ऐसे ही बाहर नहीं आता है जब कोई उसके बदन को चूता है तब वो बाहर आता है और वो तो आपने देखा ही है तो उसका रेप करने वाले को डून के मार देने का chance है क्या? chance है भी बोल सकते हैं और नहीं भी बोल सकते हैं पर आपने ऐसा क्यों बूछा? जस्ट clarify करना चाहता था उस दिन से उसके साथ रहने की बजाए उसे घर में अकेला लॉक कर दिया थोड़े दिन के बाद मैं तुमारे उपर बोच बनकर नहीं रहूंगी बोलकर किराय के घर में रहने चली गई अब एक बार आईचू से बात करके देखिए अगर वो मेरे भाई को पसंद करती है तो मैं खुद ही उन दोनों की शादी करवाऊंगा थैंक यू वेरी मच सर आज ही उससे बात करता हूँ और उसे मनाता हूँ किधर लेके जा रहे हो कहीं नहीं बस यहीं चल रहे है हां थुम ओ लेड़ी प्यार कर रही हो लगता है ची अज बस और रहे हो वड़ी करता है वाँ हुआ उसने मेरी जिन्दकी बरबाद की है श्रद्धांजली दे रही हूँ आप लोगों का आश्रवाद चाहिए मैंने तुम्हें बाहर रहने के लिए का था इतनी जल्दी अंदर कैसे आ गए तुम किस से प्यार करती हो यह मुझे नहीं पता लेकिन मुझे मालू में तुम मुझे प्यार नहीं करती हो यह तुम कैसे डिसाइड कर सकते हो तुम मुझे प्यार नहीं करती हो ना माई लाइफ मैं तुम्हें किसी के लिए छोड़ूंगा नहीं अच्छा सब तुम ही ने डिसाइड कर लिया क्या वो मुझे पसंद नहीं है लेकिन मुझे पसंद है ना चोड़ो चोड़ो तुम गलत कर रहे हो जॉन जीद से एक लड़की के शरीर को पा सकते हो पर उसके मन क अगर तुम मन दोगी तो मैं ले लूँगा लेकिन शरीर नहीं दिया तो भी मैं लेही लूँगा छोड़ो जॉन मेरा बदन मत चुओ ठीक नहीं होगा ठीक है तो मैं आपका बदन नहीं चूँगा क्या मुझे एक सेल्फी मिलेगी सॉरी ओके सुपर्ब एंड सेक्सी टू सी यू बेबे मैंने अब तक तुम्हारी इस फोन से जितनी भी सेल्फी ली हैं वो सब न्यूड हैं क्या तुम देखना चाहोगी बेबे घ्र आच था हुआ हूह OUT हास क梁 ओू हुाहода ख procurement थैल फर उण हुआ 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 यह ब्राइंड ठीक है लेकिन प्रोडाक्ट बिलकुल अच्छा नहीं है बट वाइ? मैं यूज करने वाली सोप, शांपू, पाउडर, पर्फियम कॉस्ट्यूम्स, not only that, then how could you use Indian made? I'm really proud of you आईशू, इसके बाद मैं भी फॉलो करूँगा और अपने दोस्तों को भी बोलूँगा फॉलो करने के लिए वो तुम्हारे भाई नहीं, पिता समान है, वो तुम्हें जो भी बोलें, तुम्हें सुनना ही चाहिए, तुम्हें हमेशा सुनना चाहिए कल हो तुम्हारे पास आके, मैं तुम्हें से बहुत प्यार करती हूँ बालू, यही बोलेगी वो तुम्हें करता हूँ, प्रेव बोले हूँ आ कि लिए अई्षू तुम एसे क्यों कर रही हो आशू क्या हो तुम्हें आशू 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 क्या वाथ तुममलू वेशू क्यों है वेश। बालू, देख तेरी माँ तुझे बुला रही है, मेरी बात सुन बालू ये बाला जी होलो ब्रिक्स ट्रैक्टरी में एक मर्डर हुआ है, तुम अपने साथ दो आर हवलदारों को लेके इमिजेटली स्पोट पर आ जाओ, ठीक है सर्, और हाँ एम्मूलन्स को भी इन्फॉर्म करना, ओके सर्, किसका बेटा है ये, देवमा है ना, उसी का बेटा है, अजंकियों को फोन कर रहा हूं, तो उसका फोन नौट रिचे बला रहा है, अच्छा, क्या हुआ ऐसे, फोन क्यों नहीं उठा रही है, गंटी तो जा रही है, पर फोन क्यों नहीं उठा रही है, तुम शिव से प्यार करती हो, ये सोच रहा था मैं, बट तुम मुझसे प्यार करती हो, इसलिए मेरी जिन्दिगी को मतलब मिला, I love you, Aishu, I love you so much, Aishu, I love you so much, I love you, Talks 기innen were you, fresh, online late, I love you, Aishu. ठाइट। हस्थमाऊ से अरे थाआज से यहाँ हसे यहाँ जिर पाइट। हलो सर, हमारे एरिया में सीरियल क्लिंग का केस है ऐसा क्या? जी मैं देखता हूँ सर ओके, ओके सर जान राच से ये लरका गर नहीं आया पता नहीं कहाँ चला गया क्या है मालू मालू अधिया आधिया मालू क्या हो गया तुझे इस्ट्ष आध्मार जान जान कहा गया ये अरे अरे दूरडो दूरडो मेरा बच्चा ये लोग ने अपने साथ ले जाकर मेरे बच्चे की जान ले ली चल जूकी तेरे कर्म की वज़े से तेरा बेटा मर चुका है आज मैं कितनी बार कह रहा था कि ये जादू टोना कुछ भी नहीं है लेकिन मेरी सुनी ही नहीं बिल्कुल नहीं सुनी तुमने पहचान कराओ पहचान कराओ कहके जान खाली मेरी तुम खुद तो बुरी हो लेकिन तुमने मुझे भी बुरा बना दिया तू जिन्दगे में कभी नहीं सुधरेगी तू बहुत खराब हो रहा थे तू ये सब तुमने बिनबताय किया है तुमने ही मेरे बेटे को खराब किया था प्रुनाश कर रही है तू क्या क्या कर दिया है तूने अपने पैदा की हुए बेटे को भी खराब कर दिया मार दिया तूने हत्यारेने तू सब खत्म हो गया ना मर किया हमारा बेटा आईशो आईशो क्या आपने मेरे शीबू को देखा नहीं मैंने नहीं देखा है बगवाद कि अजवान है में। जिजस ये क्या हो गया जी बोलिए सर वो मिली क्या नहीं सर पर उसके घर से एक बोडी मिली है सर अब जो बचा हुआ है वो सिर्फ मेरा भाई है अगर उसने मेरे भाई के साथ कुछ किया ना तो मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ूँगा उसे छोड़ना मत डोंट ब्रेक दा लॉग तो मैं मालूम है ना तुम्हारे ही लड़कों की गलती है अगर अब भी तुम उसका एंकाउंटर करोगे तो तुम अपनी लाइफ की सबसे बड़ी गलती करोगे रेप करने वालों को सबको मार देगी तो क्या उसकी खोई होई इज़त वापिस आ जाएगी सर उसको आरेस करके पेश करो इट्स माई और अजीब बात है ना देखो ना तुम्हारी बड़ी बहन छोटी बहन लेकिन मैं तुम्हारी मा जासी हूँ तुम्हारा हसना रोना मैं अच्छे से समझ जाती हूँ भावी भहिया से बात करने को मन करता है जी करता है कि उनसे सारी बाते शेर करूँ लेकिन वो नहीं करते पता नहीं वो मुझसे ऐसा वेवार क्यों करते हैं बताए भावी मैं क्या करूँ वाई ड़स ही टीट मी लएक क्रिमिनल कभी कवार तो मुझे लगता है कि जैसे मैं उनका सगा भाई ही नहीं हूँ प्लीज हेल्प मी सुनिये अब तो कुछ बोलिये अब तो आपने अच्छे से सुना ना अच्छे साग्या के जसे से संगह सबस्तुर्स कि अउडिक olm अरे-अरे क्यों मा रहे यहrilिздर प्यूहे घख़ूहे हम वहे हम गलए किर फहें मैं देखिए सर कैसे लड़ाई कर रही है वो प्रॉख रहाँ शुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् ये विनोद कहां गया कहां गया विनोद कहां गया मुझे भूला मेरी रक्षा करेगा रक्षा करेगा मेरी शिवो को मार दिया शिवो ने मेरा रेप नहीं किया था भाई मेरी जान से जादा उससे प्यार किया है उसे भी मार डाला अपको चलाग या शिवू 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 बया शिवू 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 यह क्या हो गया चलो चलो हॉस्पिटल चलते है चलो बहिए प्रोमिस कीजे कि आप उसे कुछ नहीं करेंगे अप मुझसे प्यार करती है बहिया बादा कीजी शिवू बादा कीजे कि उसका खयाल रखेंगे शिवू शिवू प्रोमिस करता है न तैंकी शिवू शिवू तो लाइफ में जितना भी समझ गया उतना ही बहुत है अपरादी की चाच की रिपोर्ट से पता चलता है कि उसे डूएल परसनालिटी डिसॉर्डर की विचित्र मनोरोगी बिमारी है अपरादी को पता चले वगयर उसके शरीर से उसके भाई के द्वारा किये हुए मडर की सजा अपरादी को देना ठीक नहीं है उसके भाई को उसके शरीर में बार बार आने जाने और मडर करने के लिए सजा तो नहीं दे सकते झाल झाल